हलो शातियो, वीपीएसी की OMR सीट कैसी होगी, कैसा उसका पैटर्न होगा, क्या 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 इंस्टिक्शन्स आपको फालो करने हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है? क्या क्या इंस्टिक्शन्स आपको फालो करने हैं, यहां पे आपका नाम होगा, यहां पे आपका OMR सीट का सीरियल नंबर होगा, ठीक है? यहां पे आपको अपना रोल नंबर फिल करना है, और उसकी प्रॉपर बबलिंग करनी है, डेट अप बर्थ, डी, एम, वाई, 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 फॉर्मेट पर भणा है, प्राथमिक, प्रैमरी पेपर का जो मेइन सब्जिक्ट होगा, जनरल स्टडीज वो यहां पे आपको फिल करना है, और जो कुश्चन पुकलेट पेपर सिरीज हैं, वो यहां पे आपको A, B, C, D, फिल करना है, बॉक्स में, उसके बाद सेम आपको बबल कर देना है, ठीक है, आप देखिए आपके पास नंबर आफ कुश्चन कितने होगे, 120 होगे, ठीक है General Studies आपका यहां पे पूछा जाएगा, ठीक है, तो आपके पास एक option में, एक question paper, question में आपके पास 5 option होगे, ठीक है, A, B, C, D, E, आपके पास negative marking भी है, तो आपको appropriate questions जो आपको सही लगता है, जिसमें आपको 60% या 50% से ज़्यादा options आपको correct लगते हैं, उसको आपको इस त बहुत important examinations है, more than 1,75,000 vacancies है, बहुत सारे आविदन मिले हैं, 10 से 12,00,000 लोगों ने apply किया है, primary में competition का level बहुत ज़्यादा है, लगबख 1-9 का competition है, अगर मैं आपको बात करूँ higher secondary में, तो higher secondary में लगबख 70% seat के respect, कितनी seat हैं, उसमें 70% लोगों ने form field किया है, 1-2 के असपास का competition secondary में है, तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है, आपको अपना Hindi में stature करना है, English में करना है, जैसा अपने form fill करते से में upload किया है, ठीक है, certificate देना है, invigilator को और वो sign करेगा, ठीक है, अगर मैं middle की बात करता हूँ, ठीक है, तो main paper subjects क्या होगा, उनका, seat number, role number, date of birth, यहाँ पे आपको ध्यान रखने के ज़रुद है, ठीक है, part 2 में आपको select करना है, यहाँ पे, history, geography, और यहाँ पे आपके पास geography, economics और political science होगा, ठीक है, तो जो आपका paper pattern होगा, general studies के बाद, part 2 और part 3 में आपको कोई भी परतेक पार्ट से एक्वी से चुड़ना है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, अगर आपने यहाँ geography choose कर लिया, तो यहाँ पे geography choose नहीं करेंगे, यहाँ पे फिर आपको economics और political science choose करना है, ठीक है, तो यह चीज़ आप पुद यहाँ रखने की जरूरत है, यहाँ पे भी आपके पास part 1 general studies में 40 questions होंगे, ठीक है, मैं secondary की बात कर रहा हूँ, 6 to 8 की जो teachers का selection होगा, part 1 में आपके पास general studies होगा, जिसमें 40 questions होंगे, part 2 में चैनित विसे history या geography का उत्तर दे, ठीक है, history या geography का उत्तर दे, ठीक है, और फिर आपके पास जो part 3 है, यहाँ पार्ट 2 में नहीं लिया गया हो, चैनित विसे geography यहाँ पार्ट 2 में नहीं लिया गया हो, तो economics, political science का उत्तर दे, ठीक है, तो यहाँ भी 40 questions होंगे, 40 questions, part 1, 40 questions आपके general studies के आएंगे, 40 questions में आपका history होगा, second part में आपका history होगा, उसके भी 40 questions होगे, और third part में आपके पास economics, political science का, यहाँ पे selection कर सकते हैं, इक एक ही आपको लेना है, ठीक है, फिर यहाँ पे आपका sign होगा, हिंदी और इंग्लिस में, और यहाँ पे आपका certificate, invislet, sign करके, देखा आपको, ठीक है, और यह paper आपका qualifying nature का होगा, qualifying nature का जो paper होगा, उसको अपको कैसे देखना है, ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास, ध्यान से देखिए, जो part one होगा, वो आपका कैसे होगा, question number one से लेके 25 तक आपका क्या होगा, English language का paper होगा, ठीक है, compulsory होगा सब के लिए, और part two में आपके पास कौन सा paper होगा, हिंदी, उर्दू और बेंगाली हो सकता है, ठीक है, part two में आपको एक ही कुझन है, 75 questions होगे, चाहे वो हिंदी आप लेते हैं, चाहे उर्दू लेते हैं, चाहे बेंगाली लेते हैं, वो आपको यहाँ से 75 questions select करने हैं, जो भी आपने form में फिल किया है, तो यह qualifying nature का है, बट यहाँ भी negative marking है, तो आप लोग को carefully ध्याँ कर रहा है, ठीक है, अब यह हमने आप से discuss कर लिया है, ठीक है, जो माद्यमिक paper है, उसका जो मुख्य विशे होगा, वो आपको यहाँ पे note down करना है, और part one हमारा general studies का हो गई, और part two में आपको एक ही subject choose करना है, ठीक है, एक ही subject choose करना है, तो यहाँ पे दिखिए, हिंदी, बेंगॉली, उर्दू, संस्कृत, अरेबिक, परसियन, इंगलिस, साइन्स और mathematics, इतने subjects के लिए आपके examinations होगा, ठीक है, और secondary का जो main paper subject होगा, वो आपके 40 questions तो आपके general studies में आएंगे, और 80 questions आपके part two में आएंगे, जो आपने subjects लिया है, तो इस तरीके से आपका जो paper button होगा, यह होगा, ठीक है, अब मैं upper primary की अगर बात करता हूँ, हैर secondary की बात करता हूँ, sorry for that, तो उनका जो part one होगा, वो general studies का paper होगा, जिसमें 40 questions आएंगे, अगर part two में बात करता हूँ, तो part two में आपके पास 30 subjects हैं, इतनी languages होगे, तो आपके general studies के आएंगे और 120 questions आपके main subjects के आएंगे, ठीक है, जो भी subjects आपने लिया है, तो इस तरीके से आपका जो paper pattern होगा, उसके cutting OMR seats design की गई है, आपको properly OMR seats को fill करना है, fill करने के बाद आपको bubbling carefully करनी है, गलत bubbles या एक ही column की दो bubbles में आपका bubbling ना हो जाए, ये चीज़ का ध्यान रखना है, ये examination directly आपकी job को effect करेगा, आपका selection होगा, आपकी salary, बहुत सरे लोग इसको rubber से erase करने की कोशिस करता है, cut करने की कोशिस करता है, tier करने, तो उस case में आपका evaluation नहीं होगा और आपका candidature reject हो जाएगा, ठीक है, तो ये OMR seats का discussion है, official sites पे ये discussions, BPSC के sites में, ये देखिए, यहाँ पे है, bpsc.bis.nic.ins, वहाँ से हमने ये आपकी direct information share की है, आप लोग seriously इसको print out करके इसकी practice कर लिजे, examination से पहले कम से कम 15 से 20 mock test आप जरूर attempt करिए, जिससे आपका selection होने के chances बढ़ जाते हैं, हम अपने channel के मादधम से ये सारी updates आपको देते हैं, अगर आपको ये information अच्छी लगी हो, तो channel को subscribe करना मत भूलेगा, और bell icon को press करना मत भूलेगा, जिससे आपको latest updates मिलती रहे हैं, कोई query हो तो comment करके जरूर पूछे, हम आपको उसका जवाब जरूर देंगे, तो ये information हम आपको सीथे पटना से share कर रहे हैं, BPSC की हर update हम आपको share करते हैं, और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चाहिन चाहिन चाहिए,